नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। आइए इस अंक में सबसे पहले बात करते हैं जैव विविधता और पर्यावरण की। हाल ही में टाइगर्स को दो गुना करने के लिए बाघ संरक्षण पुरस्कार वितरित किए गए। दरअसल टी इंटू टू एक वैश्विक पुरस्कार है जिसे वर्ष 2010 में स्थापित किया गया था। इसे विश्व वन्य जीव कोष, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ, ग्लोबल टाइगर फंड और द लायन शेयर जैसे बाघ संरक्षण में कार्यरत अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा सेंट पीटर्सबर्ग बाघ सम्मेलन के दौरान स्थापित किया गया था। टी इंटू टू का मतलब है बाघों की दोगुनी संख्या, जो तेरह टाइगर रेंज वाले देशों द्वारा निर्धारित वन्य बाघों की वर्ष 2022 तक दोगुनी आबादी के लक्ष्य को दर्शाता है। टीटीसीए पुरस्कार को दो श्रेणियों में प्रदान किया गया है। पहला है बाघ संरक्षण उत्कृष्टता पुरस्कार, जो ट्रांसबाउंड्री मानस कंजर्वेशन एरिया यानी ट्रामका ने प्राप्त किया है। इसमें असम का मानस नेशनल पार्क और भूटान का रॉयल मानस नेशनल पार्क शामिल है। ये पुरस्कार ऐसे स्थलों को मान्यता देता है जिसने दो या पाँच से अधिक विषयों में उत्कृष्टता प्राप्त की है। ये विषय हैं बाघ और उसके शिकार की आबादी की निगरानी और अनुसंधान, प्रभावी स्थल प्रबंधन, कानून प्रवर्तन और संरक्षण को बढ़ावा, समुदाय आधारित संरक्षण और आवास तथा शिकार प्रबंधन। टी इंटू टू पुरस्कार बाघों की आबादी बढ़ाने के प्रयासों के लिए दिया जाता है और इस मौजूदा संरक्षण में सहायता के लिए वित्तीय अनुदान भी शामिल है। उत्तर प्रदेश के पीलीभीत टाइगर रिजर्व यानी पीटीआर ने बाघों की आबादी को दोगुना करने के लक्ष्य को पूर्ण करने पर यह पुरस्कार प्राप्त किया है। पीलीभीत टाइगर रिजर्व भारत और नेपाल के विशाल तराई क्षेत्र में संबद्धता के लिए महत्वपूर्ण है। इसकी दक्षिणी सीमा शारदा और खकरा नदी से चिन्हित है। यदि तेरह टाइगर रेंज वाले देशों की बात करें तो इसमें शामिल है बांग्लादेश, भूटान, कंबोडिया, चीन, Bharat, Indonesia, Lao People's Democratic Republic, Malaysia, Myanmar, Nepal, रूस, थाईलैंड, वियतनाम। यहाँ पर ये स्थानीय रूप से विलुप्त हो चुके हैं। अगली खबर न्यायिक क्षेत्र से संबंधित है। उपराष्ट्रपति ने हाल ही में कहा है कि विभिन्न निर्णयों ने न्यायिक हस्तक्षेप से संबद्ध चिंताओं में वृद्धि की है। उपराष्ट्रपति ने कहा कि राज्य के तीन अंगों यानी विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में से कोई भी सर्वोच्च होने का दावा नहीं कर सकता है, क्योंकि केवल संविधान ही सर्वोपरि है। यदि न्यायिक हस्तक्षेप के उदाहरणों की बात करें तो इसमें शामिल है दीपावली पर आतिशबाजी से संबंधित प्रतिबंध, दस या पंद्रह वर्ष के बाद कुछ विशेष वाहनों के उपयोग पर प्रतिबंध, पुलिस जांच की निगरानी करना, कॉलेजियम के माध्यम से न्यायाधीशों की नियुक्ति में कार्यपालिका को किसी भी प्रकार की भूमिका देने से मनाही करना और राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग अधिनियम को अवैध घोषित करना। न्यायिक हस्तक्षेप न्यायिक सक्रियता का एक चरम रूप है।
न्यायिक सक्रियता के जरिए कार्यपालिका, विधानपालिका और न्यायपालिका के बीच शक्तियों के संतुलन को बाधित किया जाता है। न्यायिक सक्रियता द्वारा न्यायपालिका विधायिका के क्षेत्र में मनमाने, अनुचित और लगातार हस्तक्षेप करती है। यहाँ न्यायालय कानून बनाकर विधायिका की भूमिका का अतिक्रमण करता है। हालांकि सक्रियता और हस्तक्षेप के बीच एक सूक्ष्म सीमा रेखा होती है। हालांकि कार्यपालिका के विफल रहने पर न्यायिक सक्रियता को एक सकारात्मक कदम माना जा सकता है, परंतु कार्यपालिका के क्षेत्र में अतिक्रमण को लोकतंत्र के समुचित कार्य में अनुचित हस्तक्षेप माना जाता है। न्यायिक सक्रियता में न्यायाधीशों द्वारा अपनी शक्तियों का उपयोग अन्याय को समाप्त करने के लिए किया जाता है, विशेषकर तब जब सरकार की अन्य शाखाएं ऐसा करने के लिए प्रेरित नहीं होती हैं। अगली खबर सतत विकास लक्ष्यों से संबंधित है। भू स्थानिक तकनीक यानी जियो स्पेशल टेक सतत विकास लक्ष्यों की त्वरित निगरानी कर सकती है। हाल ही में एशिया और प्रशांत क्षेत्र के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक आयोग यूनेस्केप द्वारा एशिया और प्रशांत क्षेत्र में सतत विकास के लिए भूस्थानिक कार्यप्रणाली रिपोर्ट 2020 जारी की गई थी। आइए अब जानते हैं इस रिपोर्ट की मुख्य विशेषताएं। हाल ही में एशिया और प्रशांत क्षेत्र के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक आयोग यूनेस्केप द्वारा एशिया और प्रशांत क्षेत्र में सतत विकास के लिए भूस्थानिक कार्यप्रणाली यानी geo spatial practices for sustainable development in Asia and Pacific report 2020 जारी की गई थी। आइए अब जानते हैं इस रिपोर्ट की मुख्य विशेषताएं। एस्केप सदस्य देशों द्वारा भूस्थानिक डेटा के बढ़ते उपयोग के महत्व को स्वीकार किया गया। इस क्षेत्र में तकनीकी और भूस्थानिक नवाचारों को प्रोत्साहित करने के लिए सतत विकास के लिए अंतरिक्ष अनुप्रयोगों पर एशिया प्रशांत कार्य योजना 2018 से 30 को अपनाया गया था। इस कार्य योजना के तहत छह प्राथमिकता क्षेत्र निर्धारित किए गए, जिसमें पहला है आपदा जोखिम प्रबंधन, जो कि एसडीजी 2, 11 और 13 के तहत आता है। दूसरा है प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन, जो कि एसडीजी 6, 9, 11, 12, 14 और 15 के तहत आता है। तीसरा है संयोजकता, जो कि एसडीजी 3, 4, 9, 10, 11 के तहत आता है। वहीं चौथा है सामाजिक विकास, जो कि एसडीजी 1, 3 और 11 के तहत शामिल है। वहीं एसडीजी 13 के तहत ऊर्जा और जलवायु परिवर्तन एसडीजी 7 में शामिल है। रिपोर्ट में भारत की प्रशंसा की गई है। इसरो द्वारा विकसित भुवन भारत का एक राष्ट्रीय भू पोर्टल है, जिसने कोविड 19 से निपटने के प्रयासों में सहायता की है। इसरो के नेतृत्व में जल संसाधन सूचना प्रणाली यानी वाटर रिसोर्स इंफॉर्मेशन सिस्टम और शहरी नियोजन के लिए भौगोलिक सूचना तंत्र यानी जीआईएस के तहत डेटा का उपयोग करना आदि शामिल हैं। इसके अलावा युवा श्रमिकों को अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए पुनः कौशल प्रदान करना, अन्य डेटा समुच्चयों के साथ भूस्थानिक डेटा को एकीकृत करना, डेटा सुरक्षा और गोपनीयता को बढ़ाना आदि अनुशंसाएं भी रेखांकित की गई थीं। आइए अब आपको बताते हैं भूस्थानिक प्रौद्योगिकी क्या होती है।
ये एक अध्ययन का उभरता हुआ क्षेत्र है जिसमें भौगोलिक सूचना प्रणाली यानी जीआईएस, रिमोट सेंसिंग और ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम शामिल है। ये हमें पृथ्वी से संबंधित डेटा को प्राप्त करने में सक्षम बनाता है, जिसका उपयोग विश्लेषण, प्रतिरूपण और अनुकरण के लिए करते हैं। ये हमें प्रकृति में अधिकांशतः सीमित संसाधनों के महत्व और प्राथमिकता के आधार पर सूचित निर्णय लेने में सक्षम बनाता है। अगली खबर सैनिटेशन एवं स्वास्थ्य से संबंधित है। संयुक्त राष्ट्र ने सैनिटेशन एंड हाइजीन फंड का शुभारंभ किया है। सैनिटेशन एंड हाइजीन फंड एक वैश्विक वित्त पोषण तंत्र है जो स्वच्छता सेवाओं की कमी और प्रतिक्रिया करने की यानी रिस्पॉन्स करने की न्यूनतम क्षमता से उत्पन्न होने वाले रोगों से दबावग्रस्त देशों को त्वरित वित्त पोषण प्रदान करेगा। इसका लक्ष्य प्रयासों का समर्थन करने के लिए अगले पाँच वर्षों में दो बिलियन डॉलर जुटाना है। इसे संयुक्त राष्ट्र परियोजना सेवा कार्यालय के लिए आयोजित किया गया है। सैनिटेशन एंड हाइजीन फंड का उद्देश्य है घरेलू स्वच्छता का विस्तार करना, मासिक धर्म संबंधी स्वास्थ्य और स्वच्छता सुनिश्चित करना, स्कूलों और स्वास्थ्य देखभाल प्रतिष्ठानों में सफाई और स्वच्छता का प्रावधान करना, अभिनव स्वच्छता समाधानों का समर्थन करना। इस तरह के फंड की आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने स्वास्थ्य देखभाल सुविधा केंद्रों में सफाई और स्वच्छता की कमी की आगामी दशक के तेरह उभरते स्वास्थ्य खतरों में से एक के रूप में पहचान की है। स्वच्छता कोविड, इबोला और पोलियो सहित कई संक्रामक रोगों के प्रसार को रोकने के लिए केंद्रीय साधन है। यूनिसेफ की रिपोर्ट में उल्लेख किया गया है कि जल, सफाई और स्वच्छता यानी वॉश तक सार्वभौमिक पहुंच प्रदान करने वाली सेवाओं की गुणवत्ता में काफी अंतर मौजूद है। इससे पहले WHO ने वॉश रणनीति वर्ष 2018 से 25 को अपनाया था, जो ये दर्शाती है कि स्वास्थ्य देखभाल प्रतिष्ठानों में वॉश जैसे नए परिणाम क्षेत्रों से निपटने के तरीके और परिवर्तनकारी दृष्टिकोणों की शुरुआत से WHO ने अपना प्रभाव बढ़ाने में सफलता प्राप्त की है। अगली खबर यूएनडीपी से संबंधित है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम और इन्वेस्ट इंडिया ने भारत के लिए सतत विकास लक्ष्य निवेशक मानचित्र का विमोचन किया है। ये मानचित्र सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के हितधारकों के लिए निवेश अवसर वाले क्षेत्रों और व्हाइट स्पेसेस यानी संभावना के क्षेत्रों को दर्शाता है। इससे प्रत्यक्ष पूंजी निवेश में वृद्धि होगी, साथ ही ये प्रयास देश की सतत विकास आवश्यकताओं को पूरा करने में भी सहायक होगा। पहचाने गए 18 निवेश अवसर वाले क्षेत्रों और 8 व्हाइट स्पेसेस में शिक्षा, स्वास्थ्य सेवा, कृषि और संबद्ध सेवाएं, वित्तीय सेवाएं, नवीकरणीय ऊर्जा आदि जैसे क्षेत्र शामिल हैं।
मानचित्र का महत्व इस तथ्य से उत्पन्न हुआ है कि एसडीजीज के लिए वित्त अंतराल विकासशील देशों के 400 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक हो गया है। ये कोविड से पहले प्रतिवर्ष दो से ढाई ट्रिलियन डॉलर की कमी को संयोजित करता है। भारत की एसडीजीज की सफलता के निर्धारण में विश्व स्तर पर एक महत्वपूर्ण भूमिका है। साथ ही इन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए दो दशमलव छह चार ट्रिलियन डॉलर के निवेश की जरूरत होगी। भारत में एसडीजीज के वित्त पोषण में शामिल बाधाएँ हैं कर प्रणालियों की अक्षमता, निजी क्षेत्र की भागीदारी को बढ़ावा देने वाले प्रोत्साहनों का अभाव और एसडीजी का समर्थन करने वाले व्यवसाय मॉडल की कमी आदि। एसडीजीज के लिए वित्त पोषण में सुधार के लिए कुछ महत्वपूर्ण पहलें की गई हैं। जैसे सार्वजनिक क्षेत्र की भूमिका में देखें तो कर प्रणाली में अक्षमताओं का निवारण किया गया है, एसडीजीज को लागू करने के लिए करों का आवंटन किया गया है, एसडीजीज के लिए नए स्रोत जैसे सोवरेन बॉन्ड आदि को बढ़ावा दिया गया है। वहीं निजी क्षेत्र की भूमिका के तहत निवेश को बढ़ावा दिया गया है। निजी क्षेत्र के निवेश को बढ़ावा देना, नवोन्मेषी सुविधाओं और व्यापार मॉडल के माध्यम से निजी निवेश को प्रोत्साहन प्रदान करना आदि शामिल है। आइए अब नजर डालते हैं कुछ संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण खबरों पर। प्रगति यानी proactive governance and timely implementation. हाल ही में प्रधानमंत्री ने तैंतीसवीं प्रगति बैठक की अध्यक्षता की। प्रगति का उद्देश्य सामान्य जन की शिकायतों का निवारण करना है, साथ ही केंद्र और राज्य सरकारों के महत्वपूर्ण कार्यक्रमों और परियोजनाओं की निगरानी और समीक्षा करना है। प्रगति प्लेटफॉर्म विशेष रूप से तीन तकनीकों को एकीकृत करता है। ये हैं डिजिटल डेटा प्रबंधन, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और भूस्थानिक प्रौद्योगिकी। ये प्रधानमंत्री कार्यालय, केंद्र सरकार के सचिवों और राज्यों के मुख्य सचिवों की एक त्रिस्तरीय प्रणाली है। न्याय विभाग ने 26 नवंबर 2020 को न्याय बंधु एप्लीकेशन के आईओएस संस्करण का विमोचन किया। इसके साथ ही उमंग प्लेटफॉर्म माइटी पर भी इसे जारी किया जाएगा। माइटी का अर्थ है ministry of electronics and technology. Nyay Bandhu को वर्ष 2017 में देश भर में लोक कल्याण के लिए कानूनी सेवाओं के वितरण की एक रूपरेखा बनाने के लिए आरंभ किया गया था। ये मोबाइल एप्लीकेशन लोक कल्याण के कार्यों में रुचि रखने वाले अधिवक्ताओं को पात्र सीमांत और सुभेद्य वर्ग के लाभार्थियों के साथ जोड़ता है। राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष। सरकार ने अगले दो वर्षों में एनआईआईएफ द्वारा प्रायोजित ऋण प्लेटफॉर्म को 6000 करोड़ रुपए की समता पूंजी यानी इक्विटी कैपिटल प्रदान करने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया है। एनआईआईएफ भारत सरकार का ऐसा पहला संप्रभु धन कोष है जिसका उद्देश्य ग्रीनफील्ड, ब्राउनफील्ड और अवरुद्ध अवसंरचना परियोजनाओं में निवेश करने के इच्छुक अंतर्राष्ट्रीय निवेशकों के लिए दीर्घकालिक मूल्य सृजित करना है। ये सेबी में श्रेणी दो के वैकल्पिक निवेश कोष के रूप में पंजीकृत है, जिसका मूल कोष चालीस हजार करोड़ रुपए का है।
ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए राष्ट्रीय पोर्टल। हाल ही में सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए एक राष्ट्रीय पोर्टल का आरंभ किया है। ये पोर्टल भौतिक इंटरफेस और किसी भी कार्यालय में जाए बिना ट्रांसजेंडर को पहचान पत्र जारी करने में सहयोग करेगा। ये पोर्टल इस समुदाय को अपनी स्वनिर्धारित पहचान के अनुसार ट्रांसजेंडर प्रमाण पत्र और पहचान पत्र प्राप्त करने में सहायता करेगा। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने गरिमा गृह का भी उद्घाटन किया है, जो ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को आश्रय, भोजन, चिकित्सा, देखभाल और क्षमता निर्माण समर्थन जैसी बुनियादी सुविधाओं के साथ शरण प्रदान करने के लिए एक आश्रय गृह है। राष्ट्रीय औषधीय पादप बोर्ड। हाल ही में नेशनल मेडिसिनल प्लांट बोर्ड्स यानी एनएमपीबी ने अपनी स्थापना के दो दशक पूरे किए। एनएमपीबी की स्थापना वर्ष 2000 में औषधीय पादपों के क्षेत्र को प्रोत्साहन देने के लिए की गई थी और वर्तमान में ये बोर्ड आयुष मंत्रालय में स्थित है। नेशनल मेडिसिनल प्लांट बोर्ड का मुख्य उद्देश्य हितधारकों जैसे किसानों, व्यापारियों और विनिर्माताओं के बीच मजबूत समन्वय विकसित करके औषधीय पादपों के क्षेत्र का विकास करना है। इसका लक्ष्य किसानों और जनजातियों की आय और आजीविका को बढ़ाना है। ये कटाई के बाद प्रबंधन के माध्यम से उद्योग या विनिर्माताओं के साथ प्रतिगामी संयोजन की सुविधा प्रदान करेगा। इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क यानी ई-विन। हाल ही में प्रधानमंत्री ने ये संबोधन दिया कि सरकार प्राथमिक लाभार्थियों और वैक्सीन वितरण नेटवर्क की पहचान करने के लिए संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के साथ मिलकर ई-विन का उपयोग कर रही है। ई-विन एक स्वदेशी रूप से विकसित तकनीक है जो वैक्सीन भंडारण का डिजिटलीकरण करती है और स्मार्टफोन एप्लीकेशन के माध्यम से कोल्ड चेन के तापमान की निगरानी करती है। ये वास्तविक समय सूचना प्रदान करके केंद्र सरकार के सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम का भी समर्थन करती है। इसे स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत कार्यान्वित किया जा रहा है। जैव संदीप्ति यानी बायोल्यूमिनेसेंस। हाल ही में महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक की तटरेखा के साथ नीले रंग का ज्वार देखा गया। ये ज्वार बायोल्यूमिनेसेंस नामक प्रक्रिया से प्रतिदीप्त नीले रंग की वजह से पैदा हुआ था। जीवों द्वारा प्रकाश के उत्पादन और उत्सर्जन को जैव संदीप्ति यानी बायोल्यूमिनेसेंस कहा जाता है। नीला प्रकाश पादप प्लवकों जैसे सूक्ष्म समुद्री पौधे द्वारा उत्पन्न प्रकाश के उत्सर्जन की विशेषता है, जिसे सामान्यतया डाइनोफ्लैजिलेट के रूप में जाना जाता है। इसमें प्रकाश ल्यूसिफरेज नाम के ऑक्सीकारक एंजाइम प्रोटीन की वजह से रासायनिक प्रतिक्रियाओं की एक श्रृंखला के माध्यम से उत्पन्न होता है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ, लेकिन तब तक आप अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए और मास्क पहनिए। नमस्कार।